Hello friend, welcome to my channel. कैसे आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बढ़िया होंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का vlog और ये है यहाँ पे है मॉर्निंग का टाइम। तो गुड मॉर्निंग। और यहाँ पे मैं सब्ज़ी छोंकने की तैयारी कर रही हूँ। तो इधर मैंने चायदान में मटर डाल के रख दी हैं, थोड़ा सा उबल जाएँगी। और और सब्ज़ी मैंने कट कर ली, मतलब आलू उबाले थे वो छील लिए, चाय वगैरह पी थी तो बैठ के वहीं पे छील लिए थे, अब उठा लाई। और टमाटर भी कद्दूकस कर लिए हैं, प्याज भी कट कर ली है। और ये लहसुन को मैं इसमें कूट लूँगी। लहसुन काटी नहीं थी, मेरे हस्बैंड कहने लगे काट के मत डालना, वो फिर मुंह में आते थे अजीब से लगते, तो मैंने कहा चल पीस के डाल दूँगी। तो मैं इसमें लहसुन को छेद दूँगी और उधर रख दिया है भगोना। और तब तक मटर भी थोड़े से उबल जाएंगे क्योंकि आलू तो उबले हुए ही हैं और मटर भी कच्चे आ रहे हैं ना, तो जल्दी से ही उबल जाते हैं। और इधर तेल गरम हो गया था, फिर मैंने उसमें हींग जीरा डाल दिया था। और उसके बाद यहाँ पे मैंने डाल दिए इसमें प्याज। और इधर मेरे हस्बैंड हैं, इन्होंने भी मदद कराई थी, मटर वगैरह छील ली थी, तो ये फिर अभी हाथ धोने आए हैं। पहले हमने चाय पी, फिर उसके बाद बैठे हुए सब्जी काट ली थी। और बस यहाँ पे अभी मैं सब्जी छोंक रही हूँ और इनसे बात भी कर रही थी, कुछ याद नहीं, पता नहीं क्या बात चल रही थी, क्योंकि कई दिन का vlog हो गया, तीन चार दिन हो गए, तो याद भी नहीं क्या बातें चल रही थी उस टाइम पे। तो यहाँ पे छौंक रही हूँ मैं चलो सब्जी, तो प्याज भुन जाएगी, फिर उसके बाद डाल दूँगी मैं टमाटर। पहले डाल दी मैंने लहसुन, क्योंकि प्याज हल्की हल्की भुननी स्टार्ट हो गई थी। तो यहाँ पे जो मैंने लहसुन का पेस्ट बनाया था थोड़ा सा वो डाल दिया है। और फिर इसे अच्छे से कर देते हैं मिक्स। फिर अब ये भुन जाएगा तो फिर उसके बाद डाल देंगे टमाटर। और यहाँ पे मटर उबल रहा है, मतलब थोड़ा सा उबल के वो हो जाएगा, नहीं तो आलू के साथ डालूंगी ना तो फिर कच्ची लगेंगी। यहाँ पे प्याज भुन गया था तो मैंने इसमें टमाटर कद्दूकस करके रखा हुआ था और हरी मिर्ची डाल दी। इस तरह आलू टमाटर की सब्ज़ी बनाओ वो भी बहुत टेस्टी लगती है। पहले तो हम आलू टमाटर ही बना रहे थे, फिर मेरे हस्बैंड ने कहा कि मटर भी डाल दे। रात भी उन्होंने आलू मटर बनवाई थी, पर रात को मैंने बिना प्याज लहसुन की बनाई थी। कल मेरा व्रत था ना इसलिए, और काट के बनाए थे आलू, आज उबाल के बना रही हूँ। तो कल रात भी बनाई थी, उसमें से भी एक कटोरी बची हुई है। पर ये कह रहे थे कि मैं सब्ज़ी लेके जाऊँगा, थोड़ी सी ज़्यादा बना देना। मैंने कहा ठीक है ले जाना, हमारी तो एक कटोरी छोड़ जाना मम्मी बेटे, हम कितनी खाएंगे। तो बस यहाँ पे मैं सब्ज़ी छोंक रही थी।
और इसमें मैंने सारे मसाले डाल दिए। यहाँ पे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची और थोड़ी सी मैंने हरी मिर्ची कट कर रखी थी। फिर ये थोड़ा सा डाल दिया मैंने किचन किंग और फिर उसके बाद डाल दूँगी मैं थोड़ी सी ये कलर वाली मिर्ची। तरी की सब्ज़ी में कलर वाली मिर्ची से बहुत अच्छा कलर आता है तरी का। और थोड़ी सी तरी की ही बनाऊँगी आलू मटर की। सूखी कम पसंद करते हैं। फिर यहाँ पे मैंने इसमें डाल दी थोड़ी सी कसूरी मेथी और अब इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और यहाँ पे देखो मसाला अच्छे से पकने लगा। अभी मैंने इसमें नमक और ऐड कर दिया है और फिर से अच्छे से कर देंगे मिक्स। फिर टमाटर बस पक ही गया है तो फिर उसके बाद डाल देंगे हम इसमें आलू और मटर। मटर भी हो गए होंगे हमारे बस। तो यहाँ पे मैं इसमें डाल रही थी आलू जो उबले हुए रखे थे, उबाल के मैंने हाथ से ही उन्हें थोड़ा सा फोड़ दिया था जब छिले थे उसी टाइम पे ही। तो यहाँ पे मैंने आलू डाल दिए हैं और अब आलू को कर देंगे अच्छे से मिक्स। और मटर भी डाल दूँगी मैं अभी साथ साथ ही आलू को थोड़ा सा मिक्स करके मसाले में, फिर उसके बाद मटर भी डाल दूँगी। मटर का ये पानी भी डाल दूँगी क्योंकि मटर को मैंने अच्छे से वॉश कर रखा था और साफ़ ही पानी था तो फिर मैं पानी भी इसी में डाल दूँगी। गरम भी और रखा सब्ज़ी में पानी तो डलेगा ही, थोड़ा सा जो पानी था इसमें वो डाल दिया, मटर का टेस्ट भी आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं अभी इसे कर रही हूँ अच्छे से मिक्स। तो भगोना हिल रहा था तो मैंने कपड़े से भगोने को अच्छे से पकड़ लिया है और अच्छे से मिला दिया।
ले लेता हूँ क्लिक बेट कर दूँगा। हम्म?
तो मेरा बेटा कह रहा, मम्मी मेरे को तो ये अच्छी, ऐसे ही अच्छी लग रही है पूड़ी के साथ। तो फिर मैं हस्बैंड से पूछने लगी, कैसी खाओगे सूखी की तरी की? कह रहा, नहीं थोड़ी थोड़ी तरी की बना गाढ़े गाढ़े की। तो फिर यहाँ पे मैं इसमें डाल रही थी पानी और कोई आलू ज़्यादा बड़ा था तो उसे मैं चमचे से दबा के मतलब फोड़ रही थी और यहाँ पे मैंने इसमें डाल दिया था पानी। और अभी फिर इसे अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। बहुत टेस्टी बनी थी aloo matar ki sabji। रात को भी इतनी अच्छी नहीं बनी थी, रात को नॉर्मल सी बनी थी जैसी बनती है, लेकिन ये जो सुबह बनाई थी उबाल के, ये बहुत टेस्टी बनी थी। पता नहीं क्यों कभी कभी बन ही जाती है ज़्यादा अच्छी। तो मेरे पति भी कह रहे थे, कह रहे कभी कभी तो ज़्यादा अच्छी बना देती है। मैंने कभी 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 नहीं, मेरी हर बार अच्छी होती है, आप कभी कभी तारीफ़ करते हो। कह रहा हाँ सही कह रही है। यहाँ पे मैं ये मैगी मसाला फाड़ रही थी तो वो चक्कू से <laughs> कटने में ही नहीं आ रहा था। तो मैं कह रही थी मेरे बेटे से, मेरे से तो मैगी मसाला भी नहीं फट रहा। तो फिर यहाँ पे मैंने डाल दिया था थोड़ा सा मैगी मसाला, पूरा पैकेट नहीं डाला था। मैं दो सब्ज़ी में यूज़ कर लेती हूँ और कम सब्ज़ी होती है तो तीन में भी कर लेती हूँ। थोड़ा सा डाल दिया ऊपर से गरम मसाला और ये दो चार धनिए के पत्ते थे, ज़्यादा तो था नहीं क्योंकि मैंने कई दिन से सब्ज़ी मतलब मम्मी जाने के बाद सब्ज़ी नहीं ली है। मम्मी लेके ही गई थी, वही चल रही है मेरे पास आलू, गाजर, गोभी, मटर सब। मम्मी लेके रख के गई थी, टमाटर वगैरह तो सब रखा हुआ है, कोई ज़रूरत नहीं थी। तो थोड़ा सा धनिया था मेरे पास, मैंने वही साफ़ करके और धो के रखा हुआ था और वो यहाँ पे सब्ज़ी में मैंने काट दिया है और अब करेंगे इसे एक बार अच्छे से मिक्स। और सब्ज़ी बन गई थी हमारी तो इधर मैंने ढक के रख दी थी और यहाँ पे बनने लगी थी पूड़ियाँ। तो ये नाश्ता लेके जाएँगे आलू की सब, aloo matar ki sabji और पूड़ी और फिर मैं अपनी और अपने बेटे की भी बना लूँगी। हम भी कर लेंगे नाश्ता साथ साथ। और यहाँ पे टाइम हुआ होगा सुबह के नौ, सवा नौ का टाइम हुआ होगा। बस मैंने नहा, भैया की तो छुट्टी थी आज के दिन, मैं मंदिर होके आई हूँ और पूजा वूजा की है, फिर आके चाय पी के और फिर बस खाने में ही लग गई थी। काम अभी कुछ भी नहीं किया है। और जब ये जाएँगे उसके बाद ही होएगा काम। जब किसी दिन किसी को जाना होता है तो उस दिन ऐसा ही होता है। तो यहाँ पे मेरे हस्बैंड जा चुके थे और हमारा खाना पीना भी हो गया था। मैंने भी खा लिया था, मेरे बेटे ने भी खा लिया था। अभी लग जाते हैं फिर हम काम पे। तो यहाँ पे बस मैं अपना काम स्टार्ट कर दिया था। बिस्तर बिस्तर भी उठा दिए थे और सारी मैट दरियाँ भी ठा के मैंने उधर रख दी थी। झाड़ू लगाएँगे तो झाड़ू से पहले इधर उधर का सारा जो सामान समेटना होता है वही। और यहाँ पे मैं सोफ़े का कवर सही कर रही थी और ये सोफ़ा हमने अभी नया लिया लेकिन मैंने आपको वीडियो में नहीं दिखाया था। बस सोच रही थी बनाऊँगी वीडियो, आया उस दिन बनाई नहीं, मैंने कहा अगले दिन बनाऊँगी, बस ऐसे ही रह गया था। और काफ़ी दिन से मेरे बेटे का मन होता था कि सोफ़ा हो, लेकिन हम जगह की वजह से नहीं लेते थे कि जगह हमारे कम है। तो अभी हमने ज़्यादा चौड़ा नहीं लिया, बीड़ी ही सेप का लिया है मतलब जो कम जगह में आ जाए। और यहाँ पे अभी आ गई मैं अंदर तो बेड पे भी पूरा फैला पड़ा है। ये उनके कपड़े पड़े हैं, देखो सारे में। नहाए थे सुबह तो निकाल नुकुल के जो गेरे थे सर्दी के मतलब सुबह जो पहने थे वो सब तो ये मैं उठा के सब मशीन में रखूँगी और कर लेते हैं। फिर उसके बाद बेड सही किया, चादर सही की और यहाँ लगा देते हैं अभी तकिए दोबारा से। तो यहाँ पे गरम ही कवर डाले हुए हैं मैंने तकिए में और गरम ही कंबल बेड पे लगाया हुआ है। और ये जो तकिए के कवर है ये भी गरम वाले ही है। तो यहाँ पे मैंने बस बेड की चादर भी सही कर दी। अब आ गई है झाड़ू की बारी इधर उधर का सारा सामान उठा दिया मैंने, सब सही कर दिया है। अभी लगा लेते हैं फटाफट से झाड़ू। और बस झाड़ू करने के बाद किचन की स्लेब जो का जो हाल है, पूरा सिंक बाहर तक बर्तनों का भरा हुआ है। फिर वो करेंगे इसके बाद सबसे पहले लगाएँगे झाड़ू, पोछा करेंगे बाद में बर्तन धोने के बाद में झाड़ू लगा लेते हैं पहले।
क्योंकि डस्टिंग वगैरह कर लेंगे और सामान सारा उठाई दिया था तो बस झाड़ू फेरनी है, फटाफट से लगा लेते हैं झाड़ू। और फिर उसके बाद झाड़ू लगाने के बाद आ गई हूँ मैं बर्तन धोने के लिए। और बर्तनों का तो आपको दिख ही रहा होगा कि कहाँ तक भरे हुए हैं, वहाँ कढ़ाई तक रखे हुए हैं मतलब यहाँ से शुरू होके। इसमें मैंने कल शाम को मलाई भी लोई थी तो मट्ठा रखा हुआ था, वो भी संजय अभी लेके गए हैं। तो इसमें मट्ठा रखा हुआ था, ये सब खाली किए और बहुत सारे बर्तन हो गए थे, चाय के भी, फिर ये खाना बनाया, ये भी सब। तो पूरा सिंक बाहर तक भरा हुआ है और अब फटाफट से लग गए हैं हम बर्तन धोने में। और बर्तन धोने के बाद मिलेंगे आपसे, अब फटाफट से कर लेते हैं बर्तन साफ, सारे धोते हुए बनाएँगे तो वीडियो।
यहाँ पे सारे बर्तन साफ़ कर दिए हैं मैंने और स्लेब भी साफ़ हो गया है और पूरे बर्तन धो के इसमें लगा दिए हैं। जो इसके थे रैक के तो वो साथ साथ लगा दिए हैं, जो अंदर रखने होते हैं वो बाद में रखूँगी जब सूख जाएँगे। पूरी टोकरी ऊपर तक की भर गई है और किचन भी स्लेब भी समेट दिया मतलब साफ़ कर दिया है, पोचा भी हो गया है और सारी दरी दुरी भी लगा दी है। संजू अंदर लेटा है, सारा काम हो गया है, ऊपर चलना है, अब ऊपर का ही काम बचा है। तो यहाँ का सारा हो गया है कंप्लीट। अब चलते हैं ऊपर, तो अभी चलते हैं ऊपर, यहाँ का काम हो गया है मेरा, ऊपर चलते हैं। और हो सकता है ये व्लॉग भी हो गया हो पूरा, तो इस व्लॉग का यहीं एंड करते हैं। अगर ऊपर कुछ करूँगी तो मैं दूसरे व्लॉग की स्टार्टिंग कर दूँगी, ये फिर ज़्यादा लंबा हो जाएगा, फिर इतना बड़ा कोई देखता भी पसंद नहीं करता है। तो इस व्लॉग की यहीं एंड करते हैं और मिलेंगे अगले व्लॉग में। अगर अभी ऊपर स्टार्ट किया तो इसी में, नहीं तो फिर कल मिलते हैं। तब तक के लिए bye bye and take care.